नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है creepy crimes में। अगर किसी के बिछड़ने के एहसास से आम इंसान क्या करता है? वो दुखी होता है या फिर जाने वाले को रोकने के लिए उसे मनाता है। लेकिन डेनिस निल्सन इसके बिल्कुल विपरीत करता है। वो उन्हें मार के उनके लाश के साथ रहने लगता है। जी हाँ, ये सुनने में जितना अजीब और डरावनी लगती है, उतना ही खौफनाक है। डेनिस निल्सन का जन्म 1942 में स्कॉटलैंड में होता है। निल्सन के काफ़ी कम उम्र में उनके माँ बाप के तलाक के बाद वो अपने दादाजी के साथ रहने जाता है। 1948 में निल्सन के छठे जन्मदिन के ठीक एक महीने पहले निल्सन के दादाजी दिल का दौरा पड़ने से चल बसते हैं। निल्सन अपने दादाजी के काफ़ी करीब था और निल्सन की माँ निल्सन को दादाजी के मृत शरीर को आखिरी बार दिखाती है। छः साल के कम उम्र में अपने चहीते दादाजी को खोना और उनके मृतदेह को देखना निल्सन के मानसिकता पर काफ़ी गहर, गहरी असर कर देता है। निल्सन उसके बाद सभी से कटे कटे से रहने लगता है। कुछ वक्त बाद निल्सन की माँ दूसरी शादी कर लेती है। उसके बाद वो अपने नए पति के साथ बच्चों को लेकर स्ट्रिचन के गाँव में रहने जाती है। जवान होते निल्सन को ये आभास होता है कि उसे लड़कियों में कोई दिलचस्पी नहीं है, पर उसे ये कन्फ्यूज़न था कि वो गे या बाइसेक्सुअल है। बाइसेक्सुअल यानी लड़का और लड़की दोनों में दिलचस्पी होना, क्योंकि जो भी लड़के उसे पसंद आते थे वो उसकी बहन के चेहरे से मेल खाते थे। अपने आकर्षण का सही जांच करने के लिए एक रात निल्सन अपने सोए हुए भाई और बहन के साथ शारीरिक संबंध जैसा नाकाम कोशिश करता है। इस कोशिश के बीच निल्सन के भाई जाग जाता है। उस रात के बाद उसका भाई निल्सन को हैन कह के चिढ़ाने लगता है, जो कि स्कॉटिश भाषा में लड़की है। ये एक तरह की गाली या बेइज्जती जैसा है। इससे गुस्सा है निल्सन घर छोड़ सेना में भर्ती होने हेतु चौदह साल के उम्र में आर्मी कैडेट फोर्स ज्वाइन करता है। वो वेस्ट जर्मनी के शहर ओस्नाब्रुक में जाता है और वहाँ एक रात काफ़ी मात्रा में शराब पीने के बाद बेहोश होता है। वो अपनी जर्मन दोस्त के घर होश में आता है। हालांकि उनके बीच कोई शारीरिक संबंध नहीं बने होते हैं, पर वो घटना निल्सन की बेहोश या अचेत पार्टनर के साथ शारीरिक संबंध बनाने की काल्पनिक इच्छा को बढ़ावा देता है। उसके बाद वो जानबूझकर शराब पी के बेहोश होने का नाटक करता है ताकि कोई बेहोशी में उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। 1967 में आर्मी में हिंसा के कारण साउथ यमन की एडेन में कारागार में उसका तबादला होता है। वहाँ निल्सन को रहने के लिए एक कमरा मिलता है। वो अपने मन में एक ताकतवर आदमी से शारीरिक संबंध बनाने की कल्पना करने लगता है। उसे एक बार एक painting the raft of Medusa देखने का मौका मिलता है। उसके बाद निल्सन निल्सन को शव के साथ सेक्स करने की अपना इच्छा स्पष्ट होने लगता है। उसे जर्मनी में फिर से भेजा जाता है और वो अपनी लैंगिकता का पर, लैंगिकता परखने के लिए एक वेश्या को बुलाता है और वो उस संबंध को सबसे उदास और घटिया महसूस करता है और अपने आप को समलैंगिक यानी गे स्वीकार करता है।
1972 में वो आर्मी से रिटायर होकर अपने घर वापस जाता है, पर उसका गे होना घर वालों को अच्छा नहीं लगता है। रोज़ रोज़ के झगड़े से परेशान निल्सन लंदन आता है। यहाँ पर वो पुलिस में भर्ती हो जाता है। वो लगातार गे पब जाता रहता है। साल भर नौकरी के बाद वो वहाँ से नौकरी छोड़ बॉडीगार्ड का नौकरी करने लगता है। फिर आखिर में सिविल सर्वेंट की नौकरी करने लगता है। इस बीच निल्सन के काफ़ी रिश्ते बनते हैं, पर कोई भी लंबे समय तक नहीं टिक पाते। निल्सन का पहला शिकार था सिर्फ़ चौदह साल का बच्चा स्टीफन होम्स, जो उसे क्रिकलवुड आर्म्स पब में 30 दिसंबर 1978 को मिलता है। होम्स के शराब खरीदने के नाकाम कोशिश के बाद वहाँ शराब पी रहा निल्सन होम्स को अपने घर शराब पीने को बुलाता है। वो दोनों काफ़ी शराब पीने के बाद सो जाते हैं। सुबह निल्सन जब उठता है और होम्स को सोता हुआ पाता है। निल्सन को लगता है होम्स जागने के बाद अपने घर चला जाएगा और निल्सन को नए साल का शाम अकेले ही बिताना पड़ेगा। तो वो एक नेकटाई से होम्स को दम घुटा के बेहोश कर देता है। फिर पानी में डुबाकर उसे मार डालता है और होम्स के लाश के साथ दो बार संबंध बनाता है, फिर अपने घर के फ्लोर बोर्ड्स में छुपा देता है। करीब आठ महीने बाद अपने घर के पीछे वाले ज़मीन पर एक गड्ढा खोदकर होम्स को दफनाता है। अक्टूबर में निल्सन हांगकांग के स्टूडेंट एंड्रू हो से मिलता है और घर लाता है। एंड्रू का गला घोटने का नाकाम कोशिश के बाद एंड्रू भाग जाता है। जब इस बारे में पुलिस निल्सन से पूछताछ करती है, एंड्रू केस दर्ज करने से इनकार कर देता है। दो महीने बाद एक पब में निल्सन का मुलाकात कनाडा का स्टूडेंट केनेथ ऑकलेन से होता है। निल्सन उसे लंदन घुमाने का प्रस्ताव रखता है। घूमने के बाद निल्सन केनेथ को अपने घर बुलाता है। घर आए केनेथ को गाना सुनते वक्त गला घोटकर मार डालता है। अगली सुबह केनेथ के शव को अलग अलग स्थिति में बिठाकर तस्वीर खींचता है और लाश के साथ टीवी देखता है। फिर एक प्लास्टिक बैग में भर के गाड़ देता है। अगले दो हफ़्ते तक कई बार केनेथ के लाश को निकाल के उसके साथ बैठकर टीवी देखता है, शराब पीता है और फिर उसे दफना देता है। अगला शिकार था 16 साल का मार्टिन डफे, जो निल्सन से लिफ्ट माँगता है। जब डफे सो रहा था, निल्सन उसे गला घोटता है, फिर किचन सिंक में डुबाकर मार डालता है। अगले दो दिन तक निल्सन डफे के लाश को नहलाता है और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता है। डफे का लाश सूजने लगता है तो निल्सन उसे भी दफनाता है। अगस्त 1980 के बाद निल्सन का वहशीपना हद पार करने लगता है। वो लाशों का कीड़े पड़ने पर उन पर बदबू मिटाने के लिए डिओड्रेंट और कीटनाशक छिड़कता है, पर उसका कोई लाभ नहीं होता तो वो लाशों को काट कर घर के पीछे खाली ज़मीन पर जलाने लगता है। बचे हुए टुकड़ों को वो अपने घर के बड़े पतीले में उबालने लगता है। अक्टूबर में निल्सन के मकान मालिक घर की मरम्मत के लिए निल्सन को अटारी में रहने के लिए कहता है। वहाँ भी वो अपने घर मर्दों को बुलाता है, पर कत्ल करने से परहेज करता था क्योंकि उसके पास घर के पीछे की ज़मीन इस्तेमाल करने का मौका नहीं था, ना ही फ्लोर बोर्ड्स का। इन छः महीने में दो आदमियों को वो दम घुटाने की नाकाम कोशिश करता है, पर दोनों बच निकलते हैं, लेकिन दोनों पुलिस के पास नहीं जाते।
मार्च 1982 में निल्सन जॉन हॉलेट को शराब के बहाने घर बुलाता है। सोते हुए हॉलेट को दम घोटने की कोशिश करता है, लेकिन हॉलेट जाग जाता है और दोनों के बीच हाथापाई होता है। आखिर में हॉलेट बेहोश होता है तो निल्सन हॉलेट के सर को पाँच मिनट तक पानी में डुबाता है और उसके बाद निल्सन हॉलेट के लाश को टुकड़े करके मांस को टॉयलेट में बहा देता है और हड्डियों को कचरे के डिब्बे में फेंक देता है। दो महीने बाद कार्ल स्कॉटर के साथ भी यही करता है, लेकिन स्कॉटर मरता नहीं। फिर निल्सन उसे बहाना बनाकर टाल देता है। स्कॉटर अपने घर चला जाता है। अगला शिकार ग्राहम एलन को खाने के खाने के लिए घर बुलाता है। जब एलन खाना खा रहा था तो निल्सन उसे भी मार देता है। पूरे तीन दिन तक उसकी लाश बाथ टब में पड़ी रही, क्योंकि निल्सन को अपनी नौकरी पर छुट्टी नहीं मिलता एलन की लाश को टुकड़े करने के लिए। 26 जनवरी 1983 को निल्सन अपने आखिरी शिकार स्टीफन सिनक्लेयर को शराब पीते हुए गला घोटता है। उसे मारने के बाद निल्सन का ध्यान जाता है स्टीफन की कलाई पर लगी बैंडेज पर। उससे निकालने पर निल्सन को पता चलता है कि कुछ ही दिन पहले स्टीफन ने खुदकुशी करने की कोशिश की थी। निल्सन स्टीफन के लाश को नहलाता है, उसे पाउडर लगाता है, फिर अपने बिस्तर पर बिना कपड़ों के साथ लेट जाता है। फिर वो लाश को टुकड़े करता है, फिर प्लास्टिक बैग में भरता है और स्टीफन के बैंडेज से बैग को बंद कर देता है। फरवरी चार को निल्सन एस्टेट एजेंट को घर का नाली जाम होने का शिकायत करता है, इस बात से अनजान कि उसी के बहाए हुए इंसानी मांस की वजह से नाली जाम हुआ है। जब प्लम्बर माइकल कार्टन निल्सन को बताता है कि कुछ मांस के टुकड़े और हड्डियों से नाली भरी है तो निल्सन मजाक करते हुए कहता है, किसी ने केंटुकी फ्राइड चिकन बहाया होगा। दूसरी सुबह प्लम्बर अपने सुपरवाइजर के साथ नाली साफ करने पहुँचता है तो उन्हें नाली साफ किया हुआ मिलता है। शक होने पर वो नाली से जुड़े पाइप्स को चेक करते हैं तो उन्हें निल्सन के घर से आते पाइप से और मांस और हड्डियाँ मिलती हैं। वो पुलिस को इत्तला करते हैं। डॉक्टर के कंफर्म करने के बाद कि ये इंसानी मांस और हड्डियाँ हैं, तीन पुलिस ऑफिसर निल्सन के घर के बाहर उसके घर आने का इंतज़ार करते हैं और वे ये नोटिस करते हैं कि निल्सन के घर के अंदर से सड़ने की बदबू आ रही है। पहले तो निल्सन चौंक जाता है जब उसे पुलिस वाले बताते हैं कि वो मांस इंसान के थे। फिर वो उसे शरीर के बचे हुए हिस्सों के बारे में पूछते हैं तो वो उन्हें घर के अंदर रखी अलमारी की तरफ इशारा करता है। जब पुलिस वाले घर में जाते हैं तो किचन में बड़े पतीले से इंसानी सर उबलता हुआ मिलता है। जब पुलिस वाले निल्सन को पूछते हैं कि और भी है तो निल्सन ने जवाब दिया, बड़ी लंबी कहानी है, पुलिस स्टेशन में आराम से बताऊंगा। जब उसे पुलिस स्टेशन ले जाया जा रहा था तो एक ऑफिसर ने पूछा कि क्या ये लाश बचे कुचे टुकड़े एक ही इंसान के हैं या दो के? तो निल्सन खिड़की के बाहर देखते हुए आराम से कहा, शायद पंद्रह या सोलहवां होगा, 1947 से है तो मुझे ठीक से याद नहीं। पुलिस स्टेशन में निल्सन ने अपने सारा जुल्म कबूला और पुलिस को लाशों को दफनाए हुए जगह ले गया। हालांकि निल्सन ने दावा किया कि उसे अपने शिकार लोगों को मारने का कोई इरादा नहीं था और कत्ल करने की वजह उसे पता नहीं, क्योंकि उसे उम्मीद था कि शायद पुलिस वाले इस वजह का पता लगाकर उसे खुद बताएंगे।
4 नवंबर 1983 को छह कत्ल और एक कत्ल की कोशिश पर दोषी पाया गया और आजीवन कारावास का सजा हुआ। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए निल्सन ने कहा कि मुझे आज़ाद होने की कोई इच्छा है ही नहीं। 12 मार्च 2018 को पेट की सर्जरी के दौरान खून जमने से निल्सन की जेल के अस्पताल में मौत हो जाती है। निल्सन के शिकार समलैंगिक नौजवान थे, जो निल्सन के, निल्सन को पब या अलग जगहों पे इत्तेफाक से टकरा जाते हैं। निल्सन उन्हें खाना, शराब या सेक्स के बहाने घर लाता और कत्ल करता। उन्हें बेहोश करने के बाद टाई या दूसरी चीज़ों से गला घोंट कर मार डालता। अगर वो फिर भी मारे नहीं तो बेहोशी की हालत में किचन सिंक में डुबाता। उसके बाद उन लाशों को वो नहलाता, शेविंग करता, मेकअप लगाता और उन्हें कुर्सी पर बिठाता या बिस्तर पर लेटाता और उनके पहचान के सारी चीज़ों को नष्ट कर देता। इन सहवास के दौरान वो लाशों को किस करता, बातें करता और शारीरिक संबंध भी बनाता। उनके लाश सड़ने लगती तो उन्हें काट कर घर के पीछे दफनाता या कार के टायर के साथ जला देता। कुछ लाशों लाशों के सिर, पैर और हाथ और अंदरूनी पार्ट्स को घर के बड़े पतीले में उबालता, फिर टॉयलेट में बहा देता था, हड्डियों को कचड़े में फेंक आता था। Dennis निल्सन के इस हैवानियत भरी कारनामों पर काफ़ी सारी किताबें लिखी गई। आईटीवी नेटवर्क ने 14 सितंबर 2020 को इस पर देश नाम का टीवी शो बनाया। आप इसे नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं।